इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Lablol 100 मिलीग्राम टैबलेट एक दवा है जिसका इस्तेमाल हाइपरटेंशन यानी कि हाई ब्लड प्रेशर और दिल से संबंधित सीने के दर्द यानी कि एंजाइना के इलाज के लिए किया जाता है। यह गर्भावस्था में हाई ब्लड प्रेशर के इलाज के लिए भी असरदार है। यह ब्लड प्रेशर को कम करता है और भविष्य में होने वाले स्ट्रोक और दिल के दौरे को रोकने में मदद करता है। Lablol 100 मिलीग्राम टैबलेट का इस्तेमाल अकेले या अन्य दवाओं के साथ में किया जा सकता है। इसे भोजन के साथ लिया जाना चाहिए। आप इसे दिन के किसी भी समय ले सकते हैं, लेकिन प्रत्येक दिन इसे एक ही समय पर लेने की कोशिश करें। हाई ब्लड प्रेशर वाले अधिकांश मरीज अपने आप को बीमार महसूस नहीं करते हैं, लेकिन अगर आप दवा का सेवन करना बंद कर देते हैं तो लक्षण और बिगड़ सकते हैं। इससे आपका ब्लड प्रेशर फिर से बढ़ सकता है और हृदय रोग और स्ट्रोक का खतरा बढ़ सकता है। अपने ब्लड प्रेशर की नियमित जांच करवाना आवश्यक है। यह दवा इलाज का केवल एक हिस्सा है जिसमें स्वस्थ आहार, नियमित व्यायाम, धूम्रपान समाप्ति, शराब के सेवन को नियंत्रित करना और वजन कम करना भी शामिल होना चाहिए। यह दवा लेते समय आप सामान्य तरीके से खाना खा सकते हैं, लेकिन नमक का सेवन कम करें। इस दवा के सामान्य साइड इफ़ेक्ट में थकान, मिचली आना, चक्कर आना, बंद नाक, वीर्यस्खलन से जुड़ी समस्या और सांस फूलना शामिल हैं। अगर ये साइड इफ़ेक्ट आपको परेशान करते हैं तो डॉक्टर से परामर्श करें। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको किडनी या लिवर से संबंधित कोई बीमारी है तो अपने डॉक्टर को बताना बेहतर होता है। इसके अलावा गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।